नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study. लास्ट वीडियो से हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी जिसमें हम डिस्कस कर रहे थे लेटेस्ट और जो प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज है हिमाचल जीके के वीडियो के माध्यम से। ऑलरेडी हम उसकी छः पार्ट बना चुके हैं, ये है उसका पार्ट सेवन। और वीडियो के माध्यम से हम उतने क्वेश्चन कवर नहीं कर पाते हैं, इसलिए हमने हिमाचल जीके के सभी क्वेश्चन को एक क्वेश्चन बैंक के रूप में तैयार किया है, जिसमें आपको चार पीडीएफ दी जाएगी और जिसका मैंने कहा था कि काम अभी कंप्लीट नहीं हुआ है और अभी ये काम कंप्लीट हो चुका है, जो क्वेश्चन बैंक है वो तैयार हो गया है। बात करें इस क्वेश्चन बैंक की, जैसे कि मैंने कहा था इसमें मिनिमम आपको हज़ार क्वेश्चन दिए ही दिए जाएंगे और कंप्लीट होने के बाद इसमें फोर्टीन हंड्रेड प्लस क्वेश्चन हमने ऐड कर दिए हैं प्रीवियस और लेटेस्ट को जोड़ के। तो पहले भी हमने इसका एक थ्रेशोल्ड रखा था जिसमें हमने कहा था कि जो 500 स्टूडेंट के लिए इसका जो प्राइस है वो रहेगा सौ रुपये। और क्योंकि एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है और बच्चों के पास टाइम भी बहुत कम है, इसलिए हमने जो इस लिमिट को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दिया है, क्योंकि जो थ्रेशोल्ड है वो हमारा कंप्लीट हो गया है, लेकिन एग्ज़ाम की पॉइंट ऑफ व्यू से हमने इसको थोड़ा सा और इंक्रीज़ कर दिया है ताकि और भी स्टूडेंट इस पीडीएफ का फ़ायदा ले सकें, ताकि कम से कम टाइम में उनकी अच्छे से तैयारी हो सके। अगर आप भी इस पीडीएफ को लेना चाहते हो तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। आ, मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine double eight two five four seven two five four. तो फ़िलहाल इसकी कॉस्ट सिर्फ सौ रुपये रहेगी नेक्स्ट फाइव हंड्रेड स्टूडेंट के लिए, और ये ऑफ़र लिमिटेड रहेगा। इसके बाद इसका प्राइस बढ़ जाएगा क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है बनाने में। और बता दूं कि ये जो पीडीएफ है आपको ये गूगल ड्राइव के थ्रू मिलेगी, और इनकेस अगर कोई इंटरेस्टेड है तो मुझे व्हाट्सएप कर सकता है। इसमें आपको टोटल चार पीडीएफ दी जाएगी, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। पार्ट वन जिसमें आपकी एक सौ सत्तर के आसपास क्वेश्चन है, पार्ट टू जिसमें आपके तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास क्वेश्चन है, पार्ट फोर इसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है, छः सौ के आसपास क्वेश्चन इसमें है, और जो पार्ट थ्री है इसमें भी ऑलमोस्ट आपके साढ़े तीन सौ के आसपास क्वेश्चन कवर किए गए हैं। तो चलिए बात करते हैं, सॉरी जो पार्ट तीन है उसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं इसका पार्ट थ्री ही। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, टुंडाहा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर रहेगा 155 का, आ, वो रहेगा option A Chamba. Next question क्या है, पोंग डैम को क्या कहते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, पोंग डैम को और किस नाम से जाना जाता है? महाराणा प्रताप सागर, महाराणा प्रताप सागर डैम।
नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में गसोटा महादेव मंदिर स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर वो ऑप्शन डी, ये है हमीरपुर में। और इसमें मैं लैंग्वेज की बात बता दूं तो इसमें आपको मैक्सिमम जो क्वेश्चन है थाउजेंड प्लस वो दोनों ही लैंग्वेज में दिखेंगे और 300 के आसपास क्वेश्चन इसमें, तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास जो क्वेश्चन है इसमें वो आपके हिंदी में रहेंगे। बाकी हिंदी में भी आपके पास जो कुछ एक टिपिकल वर्ड रहते हैं हिंदी में जिसमें पता नहीं लगता है कुछ लोगों को जो इंग्लिश मीडियम से बिलोंग करते हैं, तो उसमें जो टिपिकल वर्ड है उनको भी हमने इंग्लिश में मेंशन करके रखा है ताकि कोई दिक्कत इसमें ना आए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the first Lokayukta of HP was, हिमाचल प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो इसका correct answer option C justice T V R Tatachari. बाकी जो आपकी पीडीएफ है यहाँ पे जैसे आपका एक जो क्वेश्चन पेपर का एक पार्ट खत्म होता है तो इसके जो आंसर है वो इसके बॉटम में दिए रहे हैं यहाँ पे, और जो भी आंसर है इसमें वो एज पर ऑफिशियल आंसर की ही हमने इसमें अटैच किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बड़ा शिगड़ी क्या है? तो ये है glacier, option B correct answer इसका। नाको झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये है किन्नौर में, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में तीर्थन वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? एक सौ तिरसठ का आपके पास जो करेक्ट आंसर है वो है आपका Kullu, option A correct answer इसका। Next, the first lieutenant governor ये कौन थे? ये थे major general Himmat Singh, option A correct answer इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिमाचल प्रदेश में कौन सी नदी बड़ा बंगाल से उद्गमित होती है? Which river originate from Bada Bhangal? तो ये है आपकी रावी नदी। बड़ा बंगाल ये पड़ता है आपका डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? चीफ सेक्रेटरी कौन थे? तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर है ये है K L Mehta. Next option है, हिमाचल प्रदेश का राज्य पशु कौन है? तो ये है आपका आ, इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी स्नो लेपर्ड, हिम तेंदुआ या जिसे हम कहते हैं बर्फीला तेंदुआ। Next, literacy rate of HP, Himachal Pradesh की जनगणना कितनी है? दो हज़ार सॉरी हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है 2011 की जनगणना के अनुसार? तो ये है 82.80% ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कुल कितनी सीटें हैं? तो लोकसभा की चार सीटें हैं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका। राज्यसभा की तीन है। नेक्स्ट, महाभारत के अनुसार कटोच राजवंश की स्थापना चौदह चौदह सौ ईस्वी पूर्व किसने की थी? According to Mahabharata who founded Katoch monarchy during चौदह सौ बीसी? करेक्ट आंसर इसका option B Susharma Chandra. Next question क्या है इसका?
First lieutenant governor of HP was हिमाचल प्रदेश के प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे? ये थे एस सॉरी तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर वो ऑप्शन सी लेफ्टिनेंट पूछा है तो major general Himmat Singh. Next state flower of HP is हिमाचल प्रदेश का राज्य पुष्प कौन सा है? तो ये है पुंक सॉरी पिंक रोहेंडोडेड्रॉन गुलाबी बुरांश। Next famous Baba Balaknath temple ये हिमाचल प्रदेश की किस ज़िले में पड़ता है? ये है आपका हमीरपुर में। और सब डिवीज़न पूछा जाए तो सब डिवीज़न रहेगा आपका बड़सर। ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन की बात करूँ तो ये 2021 में चार या पाँच क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है और वहाँ पे यही क्वेश्चन को घुमा फिरा के पूछा गया है। कई बार इसका सब डिवीज़न पूछा जाता है, कई बार पूछा जाता है डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, इस तरह से। Next Shili wild life sanctuary Shili जो वन्य जीव अभ्यारण्य है, ये हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है जो कि आपका पड़ता है सोलन में। और सबसे बड़ा है आपका किब्बर जो कि है, कहाँ पे है, कमेंट करके बताएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्राचीन काल के दौरान निम्न में से कौन सा स्थान जगत सुख की राजधानी था? तो इनमें से कौन सा स्थान प्राचीन में जगत सुख की राजधानी था? तो ये था Kulut, option D correct answer इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, साच दर्रा हिमाचल प्रदेश की किस ज़िले में स्थित है? Sach pass is located in which district of HP? तो एक सौ छप्पन का आपके पास करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, ये है आपका चंबा में। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में रि, रिवालसर तालाब स्थित है? तो ये है मंडी में, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट, निम्न में से किस जल विद्युत परियोजना की जल क्षमता सबसे अधिक है? Which of the following hydroelectric project has highest hydel capacity? तो एक सौ अट्ठावन का आपके पास जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए। इनमें से कौन सा आपका? करचम वांगतू, करचम वांगतू इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आधुनिक काल में आडंबर किस चीज़ को रेफर करता है? आडंबर किस चीज़ को आ, संकेत करता है या रेफर करता है, कुछ भी आप कह सकते हो इसको। तो इसका आपके पास करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी पठानकोट। ठीक है, पहले क्या बोलते हैं इसके? आडंबरा, और अब क्या बोलते हैं इसको? Pathankot. Next, Shimla was the headquarter of exile government from 1942 1955 of Shimla. सन 2000 सन 1942 से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस के बीच में किसकी निर्वासित सरकार का मुख्यालय था? तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर है ये है बर्मा।
तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The Jats are found in, ये जाड़ कहाँ पाए जाते हैं? करेक्ट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन ए पांगी में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? शिकारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? तो ये है आपका मंडी में। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? Doctor Y S Parmar, option A correct answer इसका। और दूसरे कौन से थे? ठाकुर रामलाल। कई बार दूसरे पूछा जाता है। Next, the total geographical area of HP is, Himachal Pradesh का जो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है वो है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The headquarter of Lahaul Spiti is, Lahaul और स्पीति का मुख्यालय कहाँ है? ये है आपका केलोंग में। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट, गोमा और दरंग ये फ़ेमस खाने हैं किस चीज़ की? रॉक सॉल्ट की। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। और कहाँ है ये? ये है डिस्ट्रिक्ट मंडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बड़ा शिगड़ी क्या है? तो बड़ा शिगड़ी क्या है? ग्लेशियर है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। तो कि देखिए इस तरह के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो काफ़ी बार एग्जाम में फिर से फिर से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, रेणुका जो झील है वो किस ज़िले में है? जो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है, नेचुरल लेक है, यह आपके सिरमौर में पड़ती है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका। Next, the first chief commissioner of HP was, Himachal Pradesh के प्रथम मुख्य आयुक्त कौन थे? आ, ये थे N C Mehta. Chief commissioner, chief secretary थे आपके K L Mehta. Next, as per census 2011 sex ratio of HP is, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात कितना है? तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी नौ सौ बहत्तर। नेक्स्ट, लक्ष्मी नारायण टेंपल ये किस जिले में पड़ता है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हिमाचल प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? ये है पचपन हजार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Driest place of HP, Himachal Pradesh का सबसे सूखा स्थल इनमें से कौन सा है? तो ये है Spiti, option D correct answer इसका। नेक्स्ट वन सिक्सटी टू का option D. Next, the largest natural lake, यहाँ पे वो क्वेश्चन पूछा गया तो रेणुका करेक्ट आंसर इसका। आर्टिफिशियल पूछे तो गोविंद सागर।
करेक्ट आंसर होगा इसका। Next the most populous district of H P is हिमाचल प्रदेश का सबसे ज़्यादा आबादी वाला जिला कौन सा है? तो ये है आपका कांगड़ा। अगर पूछा जाए डेंसिटी वाइज घनत्व वाइज कि पर स्क्वायर किलोमीटर कहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं तो वो आपके रहते हैं हमीरपुर में। तो ध्यान रखिए कि डेंसिटी वाइज पूछा गया है या सिंपल जनसंख्या पूछी गई है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर वो है option A Kangra. Next question क्या है? Pandoh lake is situated in which district of HP हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में पंडो झील स्थित है? ये है मंडी में ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में भाडल ग्लेशियर स्थित है? तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर है 162 का, वो है ऑप्शन ए ये है आपके कांगड़ा में। नेक्स्ट असनी रिवर ये किस नदी की सहायक नदी है? एक का डी नन ऑफ़ these इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है तो चलिए आप भी कमेंट करके बताइए। असनी जो नदी है वो किस नदी की सहायक नदी है? तो कमेंट ज़रूर करिए, क्या इसका आंसर रहेगा। Next the first deputy chief commissioner of HP was तो डिप्टी चीफ कमिश्नर की बात करें तो वो है आपके E P Moon E P Moon और एम सी मेहता लिखा यहाँ होगा N C Mehta. N C Mehta थे chief commissioner, deputy chief commissioner थे ई पी मून, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन हमारे पास क्या है। Who among the following ruler of Bushahr made Rampur is capital? Bushahr के निम्नलिखित में से किस शासक ने रामपुर को अपनी राजधानी बनाया था? तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर वो है option A Ram Singh. Next question क्या है? The Gujjar of in the Gujjar in HP are the descendant of हिमाचल प्रदेश में जो गुज्जर है वो किसके वंशज है? एक सौ छप्पन का ऑप्शन ए हूण करेक्ट आंसर इसका। Next in which year forest settlement was executed in HP हिमाचल प्रदेश में जो वन बंदोबस्त हुआ था वो किस वर्ष हुआ था? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन ए ये हुआ था अठारह सौ उनासी में। Next where is the headquarter of Himachal Gramin Bank? तो इसका हेडक्वार्टर आपका कहाँ है? ये है मंडी में। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? In Kinnaur local grape wine Angoori, तो ये क्या कहलाती है? किन्नौर में एक वाइन बनती है, किसकी बनती है?
जो अंगूर है उनकी बनती है। कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि अंगूरी जो वाइन है वो किस चीज़ की बनी होती है? लोकल ग्रेप की, कहाँ के? किन्नौर की। तो यही क्वेश्चन इनडायरेक्टली डायरेक्टली कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। और उसे बोलते क्या है? उसे बोलते हैं दखांगू। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर का। देखिए काफ़ी अच्छे क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं प्रीवियस पेपर में। तो इसी तरह के आपको जो क्वेश्चन है इसमें देखने को मिलेंगे, काफ़ी सारे क्वेश्चन इसमें हैं। चौदह सौ के आसपास क्वेश्चन रहेंगे हिमाचल जीके के और बेस्ट क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं प्रीवियस एग्जाम में। जो नए एग्जाम है उनमें तो आपको मैक्सिमम रिपीटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, लेकिन जो प्रीवियस पेपर है उसमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं और बिल्कुल भी इसको मिस ना करें, आपकी काफ़ी काम आएगा, चाहे आप जोआ की तैयारी करो या फिर आप हिमाचल में H P S S C के अंडर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो ये जो पीडीएफ है आपकी बहुत काम आएगी। तो इसको बिल्कुल भी मिस ना करें। अगर आपको चाहिए होगी, इंटरेस्टेड हो तो व्हाट्सअप करें इस नंबर पे nine double eight two five four seven two five four. तो ये जो ऑफ़र है ये लिमिटेड रहेगा स्टार्टिंग के पाँच सौ स्टूडेंट के लिए, सिर्फ सौ रुपये में ये पीडीएफ दी जाएगी। जो पहले की पाँच सौ थे वो ऑलरेडी कवर हो चुके हैं, लेकिन एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ जोआ का एग्ज़ाम इसलिए नज़दीक आ रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इसका फ़ायदा ले सके, नहीं तो उनके काम नहीं आएगी फिर। और इसीलिए इस थ्रेशोल्ड को हमने थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दिया है नेक्स्ट 500 बच्चों के लिए। तो जल्दी से एनरोलमेंट कीजिए और इसको ले लीजिए। So thank you so much.